जम्मू शैह्र दी कुड़ी मेरा दिल लै गई, मेरा दिल लै गई, मेरा दिल लै गई, ओ जम्मू शैह्र दी कुड़ी।
नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका Sach News नेटवर्क पे और मैं आपके साथ बोनी। दर्शकों, जम्मू कश्मीर की अगर मैं बात करूं तो जम्मू कश्मीर के अंदर हमारा जो टैलेंट है वो कहीं ना कहीं पर्दे के पीछे है और Sach News नेटवर्क की हमेशा ये कोशिश रहती है कि हमारा जो टैलेंट पर्दे के पीछे है कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर की आवाम तक पहुंचाया जाए और उनको लाइमलाइट में जो है वो लाया जाए। यदि आज की मैं बात करूं जम्मू कश्मीर के एक बहुत अच्छे कलाकार, एक बहुत अच्छे सिंगर Bunty Goriya Jammuwala के नाम से बहुत फेमस हैं, उन्हीं से हम आपको रूबरू कराने जा रहे हैं। और बहुत अच्छे इनके सॉन्ग जो हैं फिलहाल आ चुके हैं, जो आपने सुने भी होंगे। पंजाबी सॉन्ग्स हैं इनके बहुत सारे, जम्मू शहर दी कुड़ी, डोल वजदा, ऐसे कई सारे सॉन्ग हैं इनके और आपने सुने होंगे। और उन्हीं से आज हम आपको रूबरू कराने जा रहे हैं और इनसे बातचीत करेंगे, क्या कुछ उनका कहना है और इनकी जर्नी के बारे में जानेंगे और कौन से इनके फ्यूचर प्रोजेक्ट जो हैं जिन पे ये काम कर रहे हैं और कौन सा सरप्राइज पैकेज जो है जम्मू कश्मीर की आवाम के लिए लेकर आ रहे हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Sach News नेटवर्क पर।
Thank you sir. सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ आपका और आपके चैनल का, Sach News का।
जी सर, मैं जानना चाहूँगा ये सिंगिंग का जो जर्नी है ये कहाँ से शुरुआत हुई? लाइक आप कोई लाइक आपने ट्रेनिंग ली है या किस तरीके से, और ये शुरुआत कहाँ से हुई? मैं चाहूँगा वो आप पहले दर्शकों के साथ शेयर करें।
जी सर, ये जो सिंगिंग का जो है सफ़र मेरा जो है वो आप वो तो मुझे स्कूल से ही शुरू हो गया था।
स्कूल टाइम से?
हाँ, स्कूल टाइम से।
जी।
तो शुरू में मुझे गाना बड़ा अच्छा लगता था, तो स्कूल में भी गाते थे, फिर किसी फंक्शन वगैरह में या कहीं भी हम गा, गा लेते थे, तो बड़ा अच्छा लगता था सिंगिंग। तो फिर उसके बाद मैंने ये सीखा, फिर आर के परवाना सर जी से, उनसे फिर मैंने ये सीखा।
हम्म।
तो अभी भी मैं सीख रहा हूँ, तो फिर ऐसे आहिस्ता आहिस्ता।
ओके। जी जी, तो यानी आर के परवाना जी जो सर हैं उनसे आपने सीखा है और अभी बहुत अच्छा आप काम कर रहे हैं, बहुत बढ़िया बात है। आपका एक पंजाबी सॉन्ग है जम्मू शहर दी कुड़ी, मैं चाहूँगा उसकी तीन चार लाइनें जो है आप ज़रूर शेयर करें।
ओ जम्मू शैह्र दी कुड़ी, जम्मू शैह्र दी कुड़ी, मेरा दिल लै गई, मेरा दिल लै गई, मेरा दिल लै गई, ओ जम्मू शैह्र दी कुड़ी। ओ पिंड मेरे आई सी ओ बन के परौह्नी नी, मैनू इंज लग्गी जिवें हूर कोई होनी नी। पिंड मेरे आई सी ओ बन के परौह्नी नी, मैनू इंज लग्गी जिवें हूर कोई होनी नी, हूर कोई होनी नी। ओ जानी दिल ते की कर गई ए कहर सोहणिए, ओ जम्मू शैह्र दी कुड़ी, जम्मू शैह्र दी कुड़ी, मेरा दिल लै गई, मेरा दिल लै गई, मेरा दिल लै गई, ओ जम्मू शैह्र दी कुड़ी।
क्या वाकई में सच है कि जम्मू शहर दी कुड़ी दिल ले गई, ऐसा कुछ है जहाँ कैसे सॉन्ग निकाला आपने? कुछ रियलिटी, कुछ स्टोरी है बैक लाइफ की, मैं चाहूँगा थोड़ा वो भी बताएं।
ऐसा कुछ नहीं है सर ये। नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है, बस ये था कि
लाइक मे बी कहाँ से इंस्पिरेशन आया हो, कुछ ऐसा हुआ हो लाइफ में?
ऐसा था। नहीं सर, ऐसा कोई वो नहीं है, ऐसा कोई वाक्य नहीं है, बस ऐसा था कि अ, कुछ अ,
<laughs> नहीं, जिस फीलिंग के साथ आप गा रहे थे मुझे लग रहा था कुछ था, मैं पूछूंगा मैं ज़रूर।
<laughs> नहीं नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है, बस ये था कि अ, कई लोग अपने हुनर के ज़रिए अपने स्टेट का नाम रोशन करते हैं, तो हमें लगा कि हम अपने गाने के ज़रिए अपनी स्टेट जम्मू का नाम रोशन करें, तो सो मैं ये मैंने गाना सोचा।
जी जी, बात करें आप अखनूर वाली साइड से हैं, आपने बताया अ, एक काफ़ी अच्छा एरिया है, अ, अखनूर से आगे आपने कहा एक गांव है, वहाँ से हैं आप। कैसा लगता है जब कहीं ना कहीं बात करें जम्मू कश्मीर के अंदर आर्टिस्ट जो हैं, कहीं ना कहीं जो सिटी लेवल के हैं, चाहे लाइक जो शहर से बिलोंग करते हैं, कहीं ना कहीं उनको आगे रखा जाता है, ये चीज़ हमें सुनने के लिए मिलती है। तो आपको क्या लगता है कि आप एक अखनूर के अंदर एक गाँव है, वहाँ से आप लाइक वहाँ से आप इस जगह पर आते हैं, लाइक वहाँ से आप एक प्रोफेशनल सिंगर हैं, वहाँ से आपको जाना जाता है, तो कैसा लगता है, आप क्या कहेंगे इसके ऊपर?
सर ये ऐसा है कि वाकई ये बात तो बिल्कुल सही है कि गांव, जो गांव हैं हमारे, वो अभी भी मतलब बड़ा इस इस फील्ड में बहुत पीछे है। जो सिंगिंग में, सिंगिंग में क्या, वो किसी भी आप किसी भी चीज़ फील्ड में लगा लो, आप बड़े पीछे हैं।
जी पीछे हैं।
तो मुझे ये जो सिंगिंग सीखने के लिए हर संडे को, मतलब डेली तो अब मैं आ नहीं सकता था, तो मुझे हर संडे को यहाँ पे जम्मू में आना पड़ता था।
ओके, हर संडे आप आते थे?
हर संडे को मुझे आना पड़ता था और यहाँ पे आके मुझे परवाना सर जी से फिर मैं मिला, तो फिर मैं इनसे सीखने आता था, तो हर संडे को आना पड़ता तो बड़ा मतलब ये बड़ा मुश्किल।
मुश्किल।
तो कई अभी मैं हम देखते हैं काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो टैलेंटेड लोग हैं, लेकिन वो इस प्लेटफॉर्म पे नहीं पहुंच पाते क्योंकि वो नहीं सीख पाते, एफर्ट नहीं कर पाते वो।
जी जी। कहीं ना कहीं अभी तो जम्मू कश्मीर के अंदर एक अच्छा नाम आपने बना लिया, Bunty Goriya Jammuwala एक बहुत अच्छा एक यूट्यूब चैनल है आपका, तो बहुत अच्छा आपने नाम बनाया है। कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता जम्मू कश्मीर के अंदर आर्टिस्ट बहुत सारे हैं, सिंगर्स बहुत सारे हैं, कितना मुश्किल होता है एक नए सिंगर को अपनी उन सभी कलाकारों के बीच में अपनी एक अलग से जगह बनाना, आप क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर?
वो तो आ, आपकी बात बिल्कुल सही है, बहुत सारे कलाकार आ रहे हैं, काफ़ी सारे आर्टिस्ट आ रहे हैं, तो अच्छी बात है सर, ये हमारे जम्मू का नाम इम्प्रूव होता है इससे, अच्छी बात आना चाहिए।
रोशन हो रहा है।
हर एक इंसान की सर अलग पहचान है, हर इंसान की एक अलग कला है, हर इंसान की अलग वॉइस है। वो तो आप आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कितना अच्छा काम किया है, तो सुनने वाले को कितना अच्छा लगेगा। जो आपको अगर आपने काम अच्छा किया है देन अगले सुनने वाले को अच्छा ही लगेगा, तो उसमें कोई वो नहीं है। वैसे मुश्किल तो है, काफ़ी सारे सिंगर जो हैं वो आ रहे हैं, चैलेंजिंग रहता है ये।
चैलेंजिंग रहता है। जी।
तो फिर भी ऐसा कोई ये नहीं है कि इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है कि और काफ़ी सिंगर आ रहे हैं तो मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। काफ़ी ऐसा होता ही रहता है। अभी आज भी हज़ारों सिंगर जो हैं वो बॉलीवुड में गा रहे हैं, तो और भी हैं जो हज़ारों आ रहे हैं, तो ये अप डाउन चलता ही रहता है, कोई इसमें वो नहीं।
जी जी। तो बात करें सिंगिंग के अंदर आपके कौन इंस्पिरेशन है जिनको देख के आप इंस्पायर होते हैं जी, आपको लगता है कि अगर सिंगर बनना है, अभी वैसे सिंगर हैं बहुत अच्छे हैं, काफ़ी लोग आपको पसंद करते हैं, आपने सोचा हो कि अगर सिंगर बनना है तो इन इनके जैसा बनना है, आवाज़ होनी चाहिए तो इनके जैसी होना चाहिए, ऐसा कुछ है आपका आइकन कोई?
सर वैसे तो मेरे आइडल जो लगा लो आप जिनको बोल सकते हैं वो है मेरे मास्टर सलीम जी।
ओके।
तो वैसे सिंगर जो हैं वो मुझे सारे बड़े अच्छे लगते हैं, ऐसा नहीं है, बहुत ही अच्छा गाते हैं सब। तो कई बार मैं सोचता हूँ मैं इनकी तरह बन जाऊँ, तो सब अच्छा गाते हैं वैसे, लेकिन उनके अलावा अगर जो मैं बोलूँ तो ये मुझे बड़ा अच्छा लगते हैं, इनकी वॉइस भी मुझे बड़ी अच्छी लगती है, तो फॉलो करता हूँ मैं उनको।
हम्म। जी जी।
हाँ जी।
अच्छा, एक जो सॉन्ग आपका आया अभी आपने सुना, एक सेकंड सॉन्ग जो आपका है मैं चाहूँगा उसकी एक दो लाइनें आप सुनाएं, फिर उसके बाद हम बातचीत करेंगे आगे।
अभी जो मेरा हाल ही में एक भजन रिलीज़ हुआ है, उसका नाम है ढोल बजदा टाइटल। तो मेरे अपने चैनल पे वो रिलीज़ हुआ है, बंटी गोरिया जम्मू वाले पे। तो उसकी मैं आपको दो लाइन सुनाता हूँ। ढोल बजदा मैया जी तेरे ढोल बजदा, ढोल बजदा मैया जी तेरे ढोल बजदा, ढोल बजदा मैया दे दरबार नी मिट्ठा मिट्ठा ढोल बजदा, ढोल बजदा मैया दे दरबार नी मिट्ठा मिट्ठा ढोल बजदा, बावे वाली दे दरबार नी मिट्ठा मिट्ठा ढोल बजदा। नचदे ने मैया तेरे भगत प्यारे नी, नचदे ने मैया तेरे भगत प्यारे, नच्ची नच्ची मैया जी दे लाउंदे ने जयकारे नी, नच्ची नच्ची मैया जी दे लाउंदे ने जयकारे नी, नचदे ने मैया तेरे भगत प्यारे नी, नच्ची नच्ची मैया जी दे लाउंदे ने जयकारे नी, लाउंदे ने जयकारे नी। सारे नच लो हो भगतो, सारे नच लो, सारे नच लो हो भगतो, सारे नच लो, मेला नी औना बारो बार नी मिट्ठा मिट्ठा ढोल बजदा, बावे वाली दे दरबार नी मिट्ठा मिट्ठा ढोल बजदा।
क्या बात है, क्या बात है। मन नहीं करता आपको बोले कि चुप हो जाओ, मन करता है बस सुनते चले जाओ, सुनते चले जाओ। सर लास्ट में मैं जानना चाहूँगा जम्मू कश्मीर की आवाम के लिए आपके जो ऑडियंस है, जो आपको देखना पसंद करते हैं, आपको सुनना पसंद करते हैं, क्या नया सरप्राइज़ पैकेज जो है आपकी तरफ से आने वाला है उनके लिए?
अभी सर मेरा एक पंजाबी सॉन्ग आएगा।
जी जी, उस पर काम चल रहा है।
उस पर हमारा काम चल रहा है। तो उसके बाद फिर एक डोगरी सॉन्ग पे हमारा फोकस है, फिर वो डोगरी सॉन्ग रिलीज़ होगा। तो हमारी एक शॉर्ट मूवी भी है अभी जो डोगरी में आएगी, तो शायद वो बड़ी जल्दी वो आपको देखने को मिलेगी। तो ये इन प्रोजेक्ट पे अभी जो है मेरा काम चल रहा है।
जी जी सर, बहुत सारे लोग आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, लाइक आपसे बातचीत करना चाहते हैं, तो किस प्लेटफॉर्म पे वो आपके सॉन्ग्स को जाकर सुन सकते हैं या आपसे कनेक्ट कर सकते हैं? मैं चाहूँगा वो भी थोड़ा सा बताएं।
ये मेरा अपना चैनल है Bunty Goriya Jammu वाले। जो भी मेरा नया अपडेट, कोई भी वीडियो वगैरह होती है, वो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल का नाम है Bunty Goriya Jammu वाले, तो आप वहाँ पे जाके मेरा कोई भी अपडेट जो है वो सुन सकते हैं, देख सकते हैं।
चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ जम्मू कश्मीर के एक बहुत अच्छी आवाज़ बंटी गोरिया जी, जिनसे आज हमने आपको रूबरू कराया और कई सारे बहुत अच्छे सॉन्ग जो है इनके आ चुके हैं। जैसे पहला इन्होंने सॉन्ग सुनाया था जम्मू शहर दी कुड़ी, एक बहुत अच्छा सॉन्ग जो हमने इनसे सुना। बहुत एक रिक्वेस्ट ज़रूर हम आपसे करना चाहेंगे, जैसे हर बार हम आपसे कहते हैं कि जम्मू कश्मीर के जो हमारे कलाकार हैं, कहीं ना कहीं हमारी जिम्मेदारी है, जम्मू कश्मीर की आवाम की जिम्मेदारी है कि हम उनको सपोर्ट करें, जो वो प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, जो वो काम कर रहे हैं, उन पे उनका हम ज़्यादा से ज़्यादा जो है प्रोत्साहन करें कि जम्मू कश्मीर को एक नेक्स्ट लेवल पे जो है वो लेकर जा सकें और जम्मू कश्मीर को इंटरनेशनल लेवल पर जो है वो रिप्रेजेंट करें। फिलहाल ये कन्वर्सेशन आपको कैसा लगा, आप अपनी राय जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखिएगा। नमस्कार।